हेलो दोस्तों, makemyssc चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग reasoning पढ़ने वाले हैं। Reasoning में हम SSC CGL, CHSL, UP police, UPSI तथा LEKHPAL से संबंधित जुड़े हुए पासा के क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं। इससे पहले वाले पार्ट में, आज पार्ट टू है, इससे पहले वाले पार्ट, पार्ट वन में हमने ओपन डाइस से कम जुड़ी हुई सारे थियरी कवर किए हैं तथा ओपन डाइस से जुड़े हुए थियरी के साथ साथ हमने दो तीन क्वेश्चन भी किए हैं। यदि आपने पार्ट वन नहीं देखा है तो आप हमारे चैनल पर जाकर reasoning के प्लेलिस्ट में या फिर पासा का एक अलग प्लेलिस्ट है उससे आप पासा का वीडियो पार्ट वन देख सकते हैं। वो वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगा क्योंकि उसमें हमने ओपन डाइस से जुड़े हुए सारे थियरी डिस्कस किए हैं। ठीक है, आज हम पासा पढ़ेंगे, पासा से संबंधित आज डे टू है। तो चलिए आज का सेशन शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन, क्योंकि क्वेश्चन नंबर दो तक हमने पार्ट वन में डिस्कस किया है, इस वीडियो में हम क्वेश्चन नंबर तीन से आगे के क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। इसमें दिया है कि how many dice are possible, कितने संभव जो पासे हैं वो बनाए जा सकते हैं ये दिए गए ओपन पासे के प्रयोग से। ठीक है, तो इसमें हमें बताना है कि ये जो पासा हमें ओपन पासा दिया गया है, ओपन डाइस दिया गया है, इसकी प्रयोग से हम कितने डाइस बनाए जा सकते हैं। इसमें आपको चार डाइस दिए गए हैं, ए बी सी डी, उसके बाद से चार ऑप्शन दिया गया है कि कौन कौन से पासे बनाए जा सकते हैं। ठीक है, तो चलिए आज का सेशन शुरू करते हैं और जानेंगे इस क्वेश्चन के बारे में। ठीक है, तो इस क्वेश्चन के बारे में जानेंगे तो इसमें हम पहले जानेंगे कि चार, चार के विपरीत कौन सा होता है। तो चार के विपरीत वाला ये चार के विपरीत तीन होगा। ठीक है, उसके बाद से आता है आपका एक, एक के विपरीत कौन सा होगा दो, उसके बाद से जो आपका लास्ट आता है वो आता है आपका छः, छः के विपरीत कौन सा अंक होगा पाँच। चूंकि हम जानते हैं कि ये चार वाला स्थान तीन वाले स्थान के विपरीत दिशा में होता है, अंक एक दूसरे के विपरीत नहीं होते। ये जो स्थान है चार वाला ये इसके विपरीत है, चार तीन के विपरीत नहीं है, चार वाला स्थान तीन वाले स्थान के विपरीत है। ठीक है, तो इस वीडियो में हमने इसके बारे में जानेंगे कि पूरा कंप्लीट से क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जो अब तक विभिन्न परीक्षाओं में पूछे गए। ठीक है, तो चलिए चार तीन के विपरीत है तो इसमें देखेंगे चूंकि इस पासे में चार और तीन एक साथ दिया गया है और चार तीन के विपरीत दिशा में स्थित, चार तीन के एकदम पीछे वाले जगह पर स्थित है, पीछे वाले फलक पर, लेकिन इसमें चार तीन एक सामने वाले फलक पर दिया गया है, अतः ये पासा इसके प्रयोग से नहीं बनाया जा सकता। उसके बाद से आपका आता है एक और दो, एक दो देखेंगे तो इसमें आपके डाइस चार में एक और दो एक साथ दिया है, लेकिन हम जानते हैं कि जो एक है वो दो के विपरीत दिशा में है, अर्थात फलक एक फलक दो के विपरीत दिशा में है, अतः पासा डी इसके प्रयोग से नहीं बनाया जा सकता। उसके बाद से आपका आता है छः और पाँच, तो छः और पाँच किस पासे में है? तो पासे बी में छः और पाँच नहीं है, पासा सी में छः और पाँच एक साथ है जो एक दूसरे के विपरीत है, लेकिन इसमें एक दूसरे के समान फलक में दिया है, अतः ये आपका गलत हो जाएगा। तो इसके प्रयोग से कौन सा पासा बनाया जा सकता है? तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? तो इसका करेक्ट आंसर है आपका ऑप्शन बी। इस ओपन डाइस जो दिया गया है इसके प्रयोग से सिर्फ और सिर्फ ओनली बी, जो पासा बी है वही बनाया जा सकता है, ठीक है। इसके बारे में मैंने पूरा विस्तृत से जाना। चार के विपरीत तीन है, एक के विपरीत दो है, छह के विपरीत पाँच है। चूंकि इसमें चार तीन है जो कि विपरीत दिशा में है, इसमें छः, इसमें आपका एक के साथ दो है जो कि विपरीत दिशा में है, और इसमें छः और आपका पाँच है जो कि विपरीत दिशा में, इसलिए ये गलत होगा, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चार, ठीक है। क्वेश्चन नंबर चार डिस्कस करेंगे। तो इसमें बताइए निम्नलिखित में से how many dice are possible, कितने पासा संभव हैं। तो इस क्वेश्चन में बताइए कितने पासा संभव हैं। आप एक बार ट्राई कीजिए इस क्वेश्चन को, ठीक है। तो इस क्वेश्चन में हम जानेंगे ये जो दो है, दो के विपरीत तो पांच, पांच संख्या है दो के विपरीत। उसके बाद से आपका ये जो तीन है, तीन के विपरीत कौन सी संख्या है, चार है। उसके बाद से जो आपका ये नेक्स्ट है, एक के विपरीत कौन सी संख्या है, छह है। अब हमने इन संख्याओं के बारे में जान लिया, दो के विपरीत पाँच, तीन के विपरीत चार और संख्या एक के विपरीत कौन सी संख्या है, संख्या छह। तो अब बताइए इसमें से कौन से डाइस पॉसिबल हैं। तो पहले हम एक एक करके देखेंगे। पहले हम दो और पाँच देख लेते हैं। दो पाँच पासा ए में नहीं है, दो पाँच पासा बी में भी नहीं है, दो पाँच पासा सी में भी नहीं है, दो पाँच पासा डी में है। अतः इसके प्रयोग से ये वाला पासा जो है वो नहीं बन सकता, क्योंकि दो पाँच के विपरीत दिशा में है और यहाँ दो और पाँच एक दूसरे के समान आइट साइड वाले फलकों पर दिया गया, ठीक है। तो पासा डी नहीं बनाया जा सकता। उसके बाद से हम आते हैं तीन और चार। तीन और चार जिस जिस पासे में होगा, अगर जो एक साथ दिखाई देगा तो नहीं बन सकते हैं, वो पासा नहीं बन सकता है, क्योंकि जो तीन है वो चार के विपरीत दिशा में है और चार तीन के विपरीत दिशा में, ठीक। पासा ए में तीन और चार नहीं है, लेकिन पासा बी में तीन और चार यहाँ दिया गया है, ठीक है। तो यहाँ तीन और चार दिया गया, इसलिए ये गलत होगा, क्योंकि तीन और चार एक दूसरे के विपरीत दिशा में है, पासा सी में तीन और चार एक साथ नहीं है। उसके बाद से आपका आता है एक और छः। तो एक और छः हम देखेंगे तो एक और छः जो ऑप्शन ए है उसमें एक और छः साथ नहीं है, ऑप्शन सी में एक और छः सात है, अतः ऑप्शन सी वाला पासा नहीं बनाया जा सकता। अब बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? इसका करेक्ट आंसर होगा ओनली ए। इसके प्रयोग से केवल एक ही पासा बनाया जा सकता है, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए, ओनली ए, केवल पासा नंबर ए बनाया जा सकता है इस ओपन डाइस की मदद से, ठीक है। क्वेश्चन नंबर चार हमने किया, उम्मीद करते हैं ये क्वेश्चन आपको बेहतरीन समझ में आएगा। चलिए क्वेश्चन में आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पाँच, अब हम क्वेश्चन नंबर पाँच देखेंगे, ठीक है। इसमें हम एक ओपन डाइस दिया गया है आपको, इस ओपन डाइस को देखना है, समझना है और बताना है कि how many dice are possible. दिए गए ओपन पासे की मदद से कितने, ये जो डाइस दिए गए हैं ये कितने डाइस बनाए जा सकते हैं, ठीक है। तो इस वीडियो में हमने अब तक तीन क्वेश्चन किए हैं, अब आगे क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं। तो चलिए देखेंगे इसमें दो, दो के विपरीत कौन सी संख्या होगी आपकी, चार, ठीक है। उसके बाद से आपका आता है एक, एक के विपरीत कौन सी संख्या होगी, छह, और उसके बाद से आपका एक और आता है पांच, पांच के विपरीत वाली संख्या होगी तीन, ठीक है। इसमें हमने विपरीत संख्या जान लिया, दो के विपरीत है चार, एक के विपरीत है छह, पांच के विपरीत है तीन। यदि आपने थियरी नहीं पढ़ी है तो पार्ट वन में हमने पूरी बेहतरीन तरीके से थियरी डिस्कस की है। यदि वो वीडियो आपको देख लेते हैं तो उसमें ओपन डाइस में आपको कोई कंफ्यूजन नहीं होगा, आप सभी क्वेश्चन आराम से बना ले पाएंगे, ठीक है। तो इसमें हम जानते हैं कि दो के विपरीत कौन सा है, चार, एक के विपरीत है छः, पाँच के विपरीत है तीन, ठीक है। तो अब चलिए देखते हैं कि इसमें इसका करेक्ट आंसर कौन होगा। पहले हम देखते हैं दो चार, क्योंकि दो के विपरीत चार है। पार्ट ए में या फिर डाइस ए में दो चार नहीं है। जो डाइस बी है इसमें दो और चार एक दूसरे के समान फलक में है, लेकिन इसलिए गलत हो गया क्योंकि दो के विपरीत दिशा में चार है, ठीक है। उसके बाद से आगे बढ़ते हैं, पासा सी में भी दो और चार साथ नहीं है, पासा डी में भी दो और चार साथ नहीं है। उसके बाद से आपका आता है एक और छः, पासा एक में एक और छः एक साथ नहीं है, पासा बी में तो आप पहले से ही काट चुके हैं, पासा सी में भी एक और छः एक साथ नहीं है। उसके बाद से आता है आपका पासा डी, तो पासा डी में आपका एक और छः एक साथ हैं, अतः इसकी मदद से जो है पासा डी नहीं बनाया जा सकता, ठीक है। अब हम फिर आते हैं पाँच और तीन, क्योंकि पाँच जो है वो तीन के विपरीत दिशा में है और यहाँ पाँच और तीन फलक एक ही साथ दिया गया है, जो कि गलत होगा, ठीक है। तो पाँच और तीन विपरीत दिशा में, अब इसमें आपका एक ही आंसर बच रहा है जो है आंसर सी। तो इसमें केवल सी बनाया जा सकता है, यहाँ आपको करना पड़ेगा ओनली सी। तो इसके प्रयोग से केवल सी बनाया जा सकता है, पासा नंबर सी केवल इसके प्रयोग से बनाया जा सकता है। और इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, ऑप्शन सी। इसके प्रयोग से केवल पासा संख्या सी बनाया जा सकता है, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर छह, आपको एक ओपन डाइस दिया गया है, इस डाइस को देखना है बढ़िया तरीके से और उसके बाद से बताना है कि how many dices are possible. इस जो ओपन डाइस दिया गया है, ये पर्टिकुलर ओपन डाइस, इसका प्रयोग करके इन पासों में से कौन-कौन से पासे बनाए जा सकते हैं, ठीक है। तो इसमें हम इस क्वेश्चन में हम ये देखेंगे कि इसके प्रयोग से कौन-कौन से पासे बनाए जा सकते हैं। तो चलिए अब देखते हैं। दो के आपके विपरीत दिशा में कौन सा डाइस है, तो दो के विपरीत दिशा में आपका होगा पाँच। उसके बाद से आपका आता है नेक्स्ट, तीन के विपरीत दिशा में कौन सी संख्या है, तो तीन के विपरीत संख्या में जो आपका फलक आएगा या फिर तीन के विपरीत फलक या फिर तीन के विपरीत संख्या, वो होगी आपकी चार। उसके बाद से नेक्स्ट देखेंगे तो नेक्स्ट आपका आता है छः, तो छः का विपरीत फलक कौन सा होगा, एक, या फिर छः के विपरीत संख्या कौन सी होगी, एक। ठीक है, तो अब आगे बढ़ते हैं, इसमें जानेंगे कि कौन कौन से डाइस पॉसिबल हो सकते हैं। तो इसमें हम बढ़ेंगे, पहले देखेंगे दो और पाँच। ऑप्शन ए में दो पाँच सात नहीं है, ऑप्शन बी में भी दो पाँच सात नहीं है, लेकिन ऑप्शन सी में यहाँ देखिए आ गया दो और पाँच एक साथ आ गया ना, तो यहाँ आपका ऑप्शन सी गलत हो जाएगा क्योंकि दो और पाँच एक दूसरे के विपरीत दिशा में है और यहाँ एक साथ दे दिया गया है, अतः यहाँ गलत हो जाएगा। जो आप जो पासा नंबर सी है वो इसके प्रयोग से नहीं बनाया जा सकता। ठीक है, ऑप्शन डी देखेंगे, इसमें दो पाँच सात नहीं है। उसके बाद से हम आते हैं नेक्स्ट तीन और चार। तीन और चार एक दूसरे के विपरीत हैं, पासा ए में तीन और चार साथ नहीं है, पासा बी में तीन और चार साथ नहीं है, लेकिन हम यहाँ देखेंगे कि पासा जो डी है उसमें तीन और चार एक साथ आ गए हैं, लेकिन वो तो एक दूसरे के विपरीत है, अतः इसके प्रयोग से पासा संख्या डी नहीं बनाया जा सकता है। अब हम आगे बढ़ते हैं और उसके बाद से आता है एक, एक और छः, एक और छः एक दूसरे के विपरीत दिशा में है। तो अब हम देखेंगे कि इसमें से जो एक और छः हैं वो कहीं दिख रहे हैं एक साथ, तो एक और पाँच यहाँ दिख रहा है, एक छः नहीं है, और एक और तीन और दो यहाँ भी एक छः एक साथ नहीं है। तो इस कंप्लीट से हमें क्या निष्कर्ष निकल रहा है, तो निष्कर्ष हमें ये निकल रहा है कि यहाँ एक छः सात नहीं है, तो इसके प्रयोग से ये दोनों डाइस बनाए जा सकते हैं, ए और बी दोनों डाइस पॉसिबल हैं। दिए गए इस ओपन डाइस का प्रयोग करके हम दो डाइस बना सकते हैं। कौन कौन से डाइस, तो इसका करेक्ट आंसर होगा कि दिए गए डाइस का प्रयोग करके हम डाइस ए और डाइस बी दोनों डाइस बना सकते हैं। ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सात, इसमें भी आपको एक ओपन डाइस दिया गया है और इस ओपन डाइस को ध्यान से देखना है, समझना है और उसके बाद बताना है कि how many dice are possible. इस डाइस से अधिकतम कितने इन दिए गए, ये जो आपको डाइस दिए गए हैं, कितने डाइस बनाए जा सकते हैं इस ओपन डाइस की मदद से। ठीक है, तो इसमें हम जानेंगे कितने डाइस बनाए जा सकते हैं। तो चलिए अब हम इसमें देखेंगे जो एक संख्या है उसके तो विपरीत आपकी चार संख्या है। ठीक है, जो एक है उसके विपरीत आपकी कौन सी संख्या है, चार है। उसके बाद से जो नेक्स्ट आपका आता है पाँच है, पाँच के विपरीत कौन सी संख्या है, पाँच के विपरीत दो संख्या है। और उसके बाद से आता है आपका तीसरा और अंतिम तीन के विपरीत कौन सी संख्या है, तो तीन के विपरीत आपकी संख्या नंबर छह है, या फिर तीन के विपरीत फलक पर कौन सा फलक है, तो फलक छह है।
तो अब बताइए इसमें से कौन कौन से पासे बनाए जा सकते हैं। तो इसमें हम पहले किसी एक से भी शुरू करते हैं, तीन छः ले लीजिए एक बार। तो इसमें हम देखेंगे कि तीन और छः किसके किसके एक साथ आ रहा है। पासा ए में क्या तीन छः है? नहीं है। पासा बी में तीन छः एक साथ दिया गया है, लेकिन इस दिए गए ओपन फलक से ज्ञात है, ओपन डाइस से ज्ञात है कि छः और तीन एक दूसरे के विपरीत दिशा में है, तो इसके प्रयोग से पासा बी नहीं बनाया जा सकता। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे हम, तीन छः इस पासे में भी दिया गया है, पासा डी में, तो इसके प्रयोग से पासा संख्या डी भी नहीं बनाया जा सकता, क्योंकि हम जानते हैं तीन और छह तो एक दूसरे के विपरीत फलक हैं, ठीक है, और यहाँ तीन छह एक साथ दिया गया है। अब आगे बढ़ते हैं, उसके बाद से हम लेंगे एक और चार। तो एक और चार देखिए पासा संख्या ए में ही मिल गया, तो पासा संख्या ए नहीं बनाया जा सकता एक और चार के प्रयोग से, क्योंकि एक यहाँ एक चार है और यहाँ भी एक चार आपको दिया गया है। अब आगे बढ़ेंगे तो पासा सी में एक चार नहीं है, उसके बाद से आपका आता है पांच और दो। पांच और दो तो कहीं है नहीं, बस अब एक ऑप्शन नंबर सी बचा है, तो यही आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। जो ऑप्शन सी है ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा कि इसके प्रयोग से केवल ऑप्शन सी बनाया जा सकता है, ठीक है। यहाँ हम इसको काट देंगे ओनली, या फिर यहाँ हम ओनली सी लिख देंगे और इसका करेक्ट आंसर होगा ओनली सी। इसके प्रयोग से केवल पासा संख्या सी बनाया जा सकता है, इसका करेक्ट आंसर होगा पासा सी, ठीक है। यहाँ हम इसको घेरा बना देंगे और यहाँ ओनली सी, इसका करेक्ट आंसर होगा पासा संख्या सी। दिए गए पासे के प्रयोग से केवल पासा सी बनाया जा सकता है, ठीक है। ऑप्शन में थोड़ा एरर हो गया है क्योंकि हमने सभी क्वेश्चंस के लिए एक ही ऑप्शन यहाँ टाइप कर दिए थे, तो वो थोड़ा एरर हो सकता है आपके लिए, लेकिन पासे ये अलग अलग हैं, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर आठ देखेंगे। क्वेश्चन नंबर आठ, तो इसमें आपको एक ओपन डाइस दिया गया है और पूछ रहा है कि निम्नलिखित में कौन सा पासा संभव है, या फिर how many dice are possible, दिए गए ओपन डाइस से कितने डाइस बनाए जा सकते हैं, ठीक है। तो चलिए इसमें देखेंगे छः, छः के विपरीत कौन सी संख्या है, तो छः के विपरीत तो आपकी चार है, ठीक। उसके बाद से आपका आता है तीन, तो तीन के विपरीत कौन सी संख्या है, तो तीन के विपरीत आपकी संख्या पाँच है, या फिर फलक तीन के विपरीत फलक कौन सा है, फलक पाँच है। उसके बाद से अंतिम अंतिम आपका जो एक फलक आता है वो है एक, एक के विपरीत कौन सा है, दो, ठीक है। ये हम ध्यान रखेंगे, यहाँ हम लाइनिंग नहीं कर रहे हैं, थोड़ा लंबा है इसीलिए, ठीक है। अब आइए देखते हैं कि दिए गए जो ये ओपन डाइस दिया गया है उसके प्रयोग से कौन कौन से पासे बनाए जा सकते हैं। अब हम देखेंगे एक दो, पहले एक दो ही देख लेते हैं। ऑप्शन एक में क्या एक दो है, नहीं है। ऑप्शन बी में एक दो है, नहीं है। ऑप्शन सी में एक दो है, नहीं है। ऑप्शन डी में है, बिल्कुल है, और इसीलिए ये गलत हो जाएगा क्योंकि एक और दो तो एक दूसरे के विपरीत फलक हैं और यहाँ एक दूसरे एक और दो एक दूसरे के साथ दिया गया है, ठीक है ना। उसके बाद से छः और चार, चलिए छः और चार ले लेते हैं। तो इसमें आपका पहले ही देखिए छः और चार ऑप्शन ए में है यहाँ, तो छः और चार गलत हो जाएगा, इसकी प्रयोग से छः और चार वाला नहीं बनाया जा सकता, ठीक है। तो इसका कट जाएगा पहले ही, छः और चार और किसी डाइस में नहीं है। उसके बाद से हम देखेंगे तीन और पाँच। तो तीन और पाँच आपका किस डाइस में है? तीन और पाँच आपका जो डाइस बी बना है उसमें है, ठीक है। तो डाइस बी भी नहीं बन सकता क्योंकि देखिए यहाँ तीन और पाँच एक दूसरे के साथ दिया गया है, अतः ये गलत होगा। तीन और पाँच ये, ये डाइस नहीं बनाया जा सकता। अब आपका सिर्फ एक और एक डाइस बचता है और वो डाइस कौन सा है? तो वो डाइस है आपका ऑप्शन सी। दिए गए पासे से केवल और केवल जो डाइस सी है वही बनाया जा सकता है। इसका करेक्ट आंसर आएगा डाइस सी, ठीक है। तो आज का सेशन यहीं पे समाप्त करते हैं। उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। इससे पहले वाले पार्ट वन में हमने ओपन डाइस से जुड़े हुए सारी थियरी डिस्कस की। यदि आप थियरी देख लेते हैं तो इन सारे क्वेश्चन में आपको कोई खास कंफ्यूजन नहीं होगी। फिर भी यदि कोई कंफ्यूजन रहती है तो आप कमेंट बॉक्स में उस कंफ्यूजन को टाइप कीजिए, हम कोशिश करेंगे उससे संबंधित वीडियो बनाने के लिए, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आएगी। वीडियो आपको पसंद है तो वीडियो को लाइक करें तथा इसी प्रकार के reasoning से संबंधित अन्य वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।